ओम शांति। मेरे शरीर का नाम सुरेंद्र पाल भाई और मैं ज्ञान में नवंबर 1999 में आया था। तो तब से यहीं 407 आदर्श नगर सेंटर में ही क्लास करते हैं। और मेरा ज्ञान में आने का कारण था कि हमारे मोहल्ले में ही रामलाल गोयल जी ज्ञान में चलते थे। वो एक दिन सुबह सुबह घर में आए तो मैं आरती करके नीचे उतर रहा था तो बोला, <clears throat> किसकी आरती करके आए हो? तो मैंने बोला, बाबा बालकनाथ जी की। तो मुस्कुरा करके बोले, बाबा बालकनाथ जी किसको मानते हैं? तो मैं क्या, शिव बाबा को मानते हैं। तो बोला, आपको शिव बाबा से डायरेक्ट मिलना चाहिए। मैं क्या, <clears throat> कैसे मिलें? बोला, सुबह कल वीरवार मेरे साथ आश्रम जाना। तो मैं उनके साथ आश्रम में आ गया। तो वहाँ <clears throat> आकर के बड़े बहन जी से मिलाया उसने। तो बहनों ने बहुत ही स्नेह से बोला कि आप डेली आया करो। दो या तीन लेसन लेने के बाद ही बहन जी ने बोल दिया, आप क्लास में मुरली सुन सकते हो। तो तब से हम मुरली डेली क्लास करते आए हैं। तो हमारा पहले से भी सरल स्वभाव ही रहा है, क्योंकि हमारा परिवार बिल्कुल लोएस्ट गरीब था। तो मेरे मन में यही रहता था कि जब मैं चार पाँच साल का था तो हमारे पिताजी एक्सपायर हो गए थे। तो मेरे मन में यही रहता था कि मुझे पिता का प्यार नहीं मिला। तो जब यहाँ आए तो सारा ज्ञान सुना तो बाबा से पता चला और तो बे बेहद का बाबा हमें बाप मिल गया है। बहुत खुशी हुई। और प्राप्ति की बात यह है, जहाँ तक बाबा की शिक्षा, पहले हमारा टूरिंग का काम है, टूरिंग में जाते थे तो दा, पहले दस साल तो हमारी धारणाओं में इतनी नहीं रही सही, सही तरीके से। तो उसके बाद में हमने बाबा से रिक्वेस्ट की कि हमारा टूरिंग छुड़वाओ ताकि हम पूरी धारणा कर सकें। तो वो भी बाबा ने हमारी रिक्वेस्ट सुनी। तो बाबा ने हमारे बेटे को प्रेरणा दी पे आप टूर करो, पिता को छोड़ रेस्ट दो। तो जब से उसने काम संभाला तो हमने पूरी धारणाएँ करनी शुरू कर दी, तो उससे बाबा ने हमारी प्राप्तियाँ और बढ़ा दी और हमें कोई भी किसी किस्म की बाबा ने मुश्किल नहीं आने दी। तो बाबा की मुरली में जो जो भी पॉइंट आते हैं हम पूरा चेक एंड चेंज करने की कोशिश करते हैं, तो हमारा जीवन बड़ा स्मूथली चल रहा है। तो बाबा ने हमारा बिजनेस भी बिल्कुल एकदम, क्योंकि बाबा ने गुण ही ऐसे बच्चों में भरे हैं जो हर सर्कल में काम आते हैं। हमारे में संतुष्टता, सुख शांति, सहनशीलता और बड़े प्यार से बात करना पार्टियों से, तो ईमानदारी से काम करना, ये सारे पॉइंट जो बाबा ने हमें समझाए हैं, ये हर स्फीयर में, बिजनेस में भी और हमारे रेगुलरिटी में भी काम आते हैं। तो हमें बाबा ने बहुत कुछ दिया है और बाबा का लख लख थैंक्स करते हैं। बाबा हमेशा हमारे साथ रहते हैं और हमारी बड़ी दीदियों ने भी जो आदि रतन थे उनसे पालना ली हुई है, उसका भी बहुत ही प्रभाव पड़ता है। तो जैसे बाबा ब्रह्मा बाबा व्यक्त हुए तो बच्चों के मन में हलचल हुई, तो हमारे भी जहाँ तीनों आदि रतन जब शरीर छोड़ गए तो बच्चों के मन में भी जब लास्ट कृष्णा बहन जी ने शरीर छोड़ा तो थोड़ी हलचल हुई कि अब कैसे होगा। तो बाबा की दया से अब देख रहे हैं कि छोटी दीदियों को, संधीरा बहन को, विजय बहन को, इतना उन्होंने दीदियों ने पालना दी हुई है और इतना स्मूथली, इतना बढ़िया काम चला रहे हैं, जबकि ये बिल्डिंग की कंस्ट्रक्शन का एक्स्ट्रा बर्डन पड़ा है उन पर, फिर भी उनको कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं आ रही और बड़े ही सुचारू ढंग से हमारा आश्रम चल रहा है और क्लास भी बड़ी है। और मैं बाबा, वैसे तो बाबा की कृपा है, बाबा का ही हाथ है उन पर भी, पर फिर भी हमें भी और दीदियों का भी हम बहुत स्नेह मिल रहा है, बहुत हम शुक्राना करते हैं। तो बाबा की बहुत ही मेहरबानी और बाबा हमें ऐसे ही हमारा हाथ पकड़ के चलाता रहे और हम बाबा के बहुत ही थैंकफुल हैं। ओम शांति।